Hello everyone, welcome back to my channel NiviKiRasoi. So friends, आज हम बनाने जा रहे हैं angoor ki thandai. गर्मियों के मौसम में अंगूर की ये energy drink आपको राहत देगी और इसका टेस्ट भी लाजवाब है दोस्तों। एक बार आप अंगूर की ये energy drink ज़रूर बनाकर देखिए। ज़्यादा देर ना करते हुए आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। सो, अंगूर की energy drink बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक मिक्सर का जार ले लिया है जिसमें फ्रेश अंगूर ऐड कर दिए हैं। यहाँ पर करीब एक कप फ्रेश अंगूर को मैंने अच्छे से वॉश करके इसमें ऐड कर दिया है। इसके साथ ही आधा गिलास पानी हम इसमें ऐड करेंगे। एक से डेढ़ चम्मच हम इसमें ऐड कर रहे हैं चीनी। चीनी ऐड करना बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप डाइट प्लान पर हैं तो आप चीनी को स्किप भी कर सकते हैं या फिर चीनी की जगह आप शहद यानी कि हनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर अंगूर के मिक्स को मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और ब्लेंड करने के बाद हमें इसे स्ट्रेनर में से स्ट्रेन कर लेंगे। यहाँ पर एक स्ट्रेनर मैंने ले लिया है जिसमें से हम अंगूर के मिक्स को स्ट्रेन करेंगे। तो यहाँ पर चम्मच की मदद से आप इसे अच्छे से छान लीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं अंगूर के जो रेशे हैं, अंगूर के जो छिलके हैं वो सारे अलग हो गए हैं और हमारा जो अंगूर का जूस है वो अलग हो गया है। तो इसमें हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे काला नमक। तो यहाँ पर आधा चम्मच के करीब मैंने ब्लैक सॉल्ट ऐड कर दिया है। आधा चम्मच मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चाट मसाला और वन फोर्थ टी स्पून मैं इसमें ऐड कर रही हूँ काली मिर्च का पाउडर यानी कि ब्लैक पेपर पाउडर और आधा चम्मच करीब इसमें ऐड कर रही हूँ मैं भुने हुए जीरे का पाउडर। तो ये सभी मसाले मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। इसमें से आप स्किप भी कर सकते हैं और कोई मसाले आपको इसमें पसंद है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही पुदीना की पत्तियाँ मैंने इसमें ऐड कर ली हैं। तो पुदीना की पत्तियों को मैंने फाइनली चॉप्ड करके इसमें ऐड किया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी और वन एंड हाफ ग्लास पानी मैंने इसमें ऐड किया है। आधा ग्लास पानी मैंने पहले इसमें ऐड किया था जब हमने मिक्सर के जार में से ब्लेंड किया था और वन एंड हाफ ग्लास पानी मैंने अभी इसमें ऐड कर दिया है। सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिलाने के बाद हमारी angoor ki thandai बनकर तैयार हो चुकी है। तो इसमें मैंने जो पानी डाला है वो एकदम चिल्ड वाटर है, एकदम ठंडी ठंडी angoor ki thandai हमारी बनकर ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। तो यहाँ पर मैंने कुछ अंगूर को चॉप्ड कर लिया है। चॉप्ड करने के बाद मैंने ग्लासेस में डाला है और अब हम अंगूर की energy drink इसमें सर्व करेंगे। आप चाहें तो सर्व करने से पहले ग्लासेस में आइस क्यूब्स भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर एक टूथपिक में मैंने अंगूर इस तरह से लगाए हुए हैं और बीच में मैंने पुदीना के पत्ते भी लगाए हैं। इस तरह से आप रिप्रेजेंट करेंगे और इस तरह से अपनी ये energy drink सर्व करेंगे तो ये दिखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगी दोस्तों और इसका टेस्ट जो है वो तो बहुत ज़्यादा अच्छा है ही। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं angoor ki thandai हमारी ये अंगूर की energy drink बनकर तैयार हो चुकी है। एकदम ठंडी ठंडी चिल्ड angoor ki thandai गर्मियों के मौसम में बहुत ही ज़्यादा राहत आपको देने वाली है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। साथ ही मेरे अमेजिंग recipes के वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए। जल्दी ही हाजिर होते हैं नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।